So hi everyone. So आपका सात तारीख को मतलब कल ये अपडेट आ गया कि with regard to your JEE Main जो आपका जुलाई में होने वाला है, ठीक है, जुलाई का और डेट मतलब एकदम पास दिया है, मतलब आपका फर्स्ट जो थर्ड Attempt है, ठीक है, वो आपका 20 से 25 जुलाई के बीच में, ठीक है, और फोर्थ Attempt जो होगा वो 27 जुलाई टू सेकेंड अगस्त, ठीक है। तो ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन आपका स्टार्ट हो चुका है, तो आप एनटीए का जो वेबसाइट है जेईई मेन का, वहाँ पे जाके आप रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, मैं तो आपको बोलूँगा कि आप ये दोनों मतलब दोनों सेशन के लिए अप्लाई कीजिए, मतलब twenty two twenty seven, twenty five July जो थर्ड Attempt है और फोर्थ Attempt, ये दोनों के लिए अप्लाई कीजिए, ठीक है, क्योंकि आपको वैसे भी तो बेस्ट ऑफ the मतलब जो जितने भी स्कोर आप जितने भी टाइम्स आप जेईई मेन देंगे उसका जो बेस्ट स्कोर होगा वही आपके एडमिशन के लिए काउंसलिंग के लिए लेंगे, ठीक है। तो कोई भी ऑप्शन मतलब आपको अपॉर्चुनिटी लूज नहीं करना है, दोनों Attempt दीजिए। पहली चीज़ तो ये है कि you have to appear for both the exams, ठीक है, बोथ the attempts, ठीक है। अच्छा, अब ये सब चीज़ें तो कॉमन चीज़ है, मतलब ये आपको भी पता है कि पैटर्न किस हिसाब से होने वाला है, ठीक है, और किस तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं। मतलब मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री में दो सेक्शन है, सेक्शन ए और सेक्शन बी, ठीक है। सेक्शन ए में आपके ट्वेंटी क्वेश्चन है हर सब्जेक्ट में, और सेक्शन बी में दस क्वेश्चन है, बट दस में से आपको पाँच क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। You have the option कि पाँच करने हैं, there is no negative marking. Section B में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, और सेक्शन बी जो है वो मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप क्वेश्चन है, मतलब जिसका आंसर कोई न्यूमेरिकल वैल्यू होगा, ठीक है। अच्छा, निगेटिव मार्किंग भी है, माइनस वन करेक्ट आंसर के लिए प्लस फोर। ये सारी चीज़ें कॉमन चीज़ें आप लोगों ने जेईई मेन के लिए अपीयर हो चुके हैं, आपको ये स्ट्रक्चर, बेसिक स्ट्रक्चर पता है, ठीक है। तो मतलब आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स में आपको twenty five, twenty five, twenty five questions करने हैं, मतलब मैक्सिमम इतने क्वेश्चन, अब सेवेंटी फाइव क्वेश्चन है, हमको इतने नहीं करने हैं, हमको सीट के लिए कितने क्वेश्चन करने हैं वो भी हम लोग आज डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में, पूरा चीज़ मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं और उन चैप्टर्स को कैसे पढ़ना है, ठीक है, सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अच्छा, अब देखिए, ये चीज़ें मैंने और एक वीडियो में भी डिस्कस किया था कि हमारा जो closing rank, opening rank for home state, मतलब होम स्टेट मतलब हमारा एनआईटी सिलचर, मतलब होम स्टेट मतलब students who are from Assam, ठीक है। तो ये जो जोसा का वेबसाइट है ना, जोसा के वेबसाइट में ये सारे इन्फॉर्मेशन दिए हुए हैं। तो ये जैसे सिविल इंजीनियरिंग का है, तो सिविल इंजीनियरिंग में जैसे होम स्टेट ओपन कैटेगरी, ठीक है, तो स्टार्टिंग रैंक 52,495 और क्लोजिंग रैंक 87,747, ठीक है। और फीमेल्स के लिए आपका 60,000 से 1 लाख तक गया है, ठीक है। This is for open category. तो सिमिलरली अदर कैटेगरीज के लिए E W S, O B C, N C L, S C category, ठीक है। अच्छा, अगर ये uh, एक रैंक वर्सेस परसेंटाइल या मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल अगर एक एनालिसिस मैंने यहाँ पे बनाया है, ठीक है, बट ये कोई फिक्स नहीं है, ठीक है। ये मैंने अलग अलग ईयर्स में जो मतलब लास्ट 2021, 20 में अलग अलग स्टूडेंट का रिजल्ट जो है, जो जितने स्टूडेंट्स मेरे कांटेक्ट में थे, जान पहचान के थे, उनके मार्क्स और परसेंटाइल, उसके बेसिस पे मैंने ये किया है, ठीक है। तो जैसे अगर 150 मार्क्स आपके हैं, मतलब ठीक है, 150 मार्क्स, तो it is around 98 percentile. 150 marks का मतलब है 98 परसेंटाइल, ठीक है। 150 मतलब आउट ऑफ 300, 300 में से 150 मार्क्स, ठीक है, दैट इज 98 परसेंटाइल। और जो रैंक होगा ना वो मतलब 11,000 से 13,000 के बीच में होगा। अब ये चेंज होता रहता है यार, मतलब परसेंटाइल और रैंक है ना, ये मतलब चेंज होता रहता है, मतलब डिपेंडिंग अपॉन कितने स्टूडेंट्स अपीयर हुए, पेपर का लेवल क्या था, ठीक है। तो ये इसलिए टेंटेटिव है। तो नाइन मतलब 150 मार्क्स अगर आ रहा है तो इस रेंज में आपका रैंक होगा, ठीक है। अच्छा, अगर अब देखिए 150 मार्क्स से अगर 120 मार्क्स में अगर हम लोग चले गए, 30 मार्क्स नीचे, परसेंटाइल कितना गया, सिर्फ 2 परसेंटाइल। देखने में लग रहा है सिर्फ 98 परसेंटाइल से 96 परसेंटाइल गया, ज़्यादा डिफरेंस तो लग नहीं रहा है, ठीक है। बट रैंक में अगर देखेंगे तो ये देखिए 11,000 से 13,000 था, अब ये 26,000 टू 28,000 चला गया रैंक, ठीक है। तो ये मतलब एक एक परसेंटाइल में बहुत रैंक चलाता है, सेवरल थाउजेंड्स। अब देखिए 120 से 100 मार्क्स में अगर आता है, 100 मार्क्स, तब कितना हो रहा है, 95 परसेंटाइल, मतलब 44,000 से 48,000 रैंक। अब ये थोड़ा मतलब ये ये 48,000 मतलब ये फिफ्टी, फिफ्टी एक्चुअली ये 52,000 होना चाहिए था, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा मैंने गड़बड़ हो गया, 44,000 से 52,000 रैंक, ये 95 परसेंटाइल में है, ठीक है, 100 मार्क्स, ठीक है। अगेन मैं बोल रहा हूँ ये ये एक टेंटेटिव मतलब फिगर्स है, ठीक है, टेंटेटिव फिगर्स है। तो हमको किस फिगर्स में एम करना है वो भी मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। बट हमारे देखिए ये जो सिविल इंजीनियरिंग, मतलब सिविल इंजीनियरिंग में लास्ट रैंक गया था 87,747, ठीक है। अच्छा, अब जैसे ओबीसी का यहाँ पे जो दिया हुआ ना 52,000, अब ये ओबीसी कैटेगरी रैंक है, ठीक है, ये तो ओपन कैटेगरी रैंक है, बट ये ओबीसी का कैटेगरी रैंक है, इसलिए 52,000 है, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग एज्यूम करते हैं कि हमको जो टारगेट मार्क्स है ना टारगेट मार्क्स हमको लेना है 120, ठीक है। जस्ट ये एक एग्जांपल मैंने पकड़ा कि 120 मार्क्स अगर हम एम कर रहे हैं, ठीक है, तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में हमारे 25, 25, 25 क्वेश्चंस हैं टोटल क्वेश्चंस, ठीक है। तो उसमें हमको केमिस्ट्री, देखिए केमिस्ट्री आपका स्ट्रांग होना है, ठीक है। अब जिन स्टूडेंट का अगर केमिस्ट्री वीक है, थोड़ा मतलब एकदम वीक होने से तो चलेगा नहीं, मुश्किल है जेईई मेन क्रैक करना, बट केमिस्ट्री अगर थोड़ा वीक है तो उनका मतलब आई एम श्योर उनका फिजिक्स मैथ्स थोड़ा स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है। बट नॉर्मली मतलब जो ज़्यादातर स्टूडेंट जो सिलेक्ट होते हैं उन लोगों का मतलब केमिस्ट्री उनका जो थोड़ा उनका स्ट्रांग होता है, और केमिस्ट्री में अब स्ट्रांग नहीं भी होता है तो मार्क्स मतलब आता है, ज़्यादा मार्क्स आता है। केमिस्ट्री मतलब बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है। तो उस बेसिस पे बोल रहा हूँ कि 25 क्वेश्चंस में से हमको केमिस्ट्री में 15 टू 17 क्वेश्चंस हमको करना है, ठीक है। और फिजिक्स में 25 क्वेश्चंस में से 12 टू 14 क्वेश्चंस, मतलब नियर अबाउट 50% क्वेश्चन करना है। मैथ्स में भी ऐसे ही हमको 12 टू 14 क्वेश्चंस अगर करते हैं तो 12 टू 14 क्वेश्चंस में मार्क्स हो जाएगा 48 टू 56, यहाँ पे भी 48 टू 56 रेंज में मार्क्स होगा। 15 टू 17 क्वेश्चन करते हैं तो 60 टू 68 मार्क्स होगा, इस रेंज में होगा। तो ये मार्क्स अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के कंबाइन करते हैं तो आपका जो मार्क्स आता है ना hundred, hundred eight to one twenty four, hundred eight to one twenty four, ठीक है। अब 108 मतलब 100 मार्क्स में हम लोगों ने देखा कि 95, मतलब ये 95 96 परसेंटाइल के इस रेंज में आएगा, 108 मार्क्स अगर आता है, ठीक है। तो that will be within this selection criteria, that will be within this selection criteria. तो इसका मतलब हमको ना इस रेंज में, मतलब हमको अगर टोटल क्वेश्चंस हम लोग देखें तो जैसे वर्स्ट केस सिनेरियो, मतलब फिजिक्स में 12 क्वेश्चंस किया, केमिस्ट्री में 15 क्वेश्चन किया, फिजिक्स में 12 किया, केमिस्ट्री में 15 किया और मैथ्स में 12 किया, ठीक है। तो 24 प्लस 15 मतलब 39 क्वेश्चंस हम लोग कर रहे हैं, 39 क्वेश्चंस कर रहे हैं आउट ऑफ 75 क्वेश्चंस, 39 क्वेश्चंस कर रहे हैं आउट ऑफ 75, और तब हमारा स्कोर आ रहा है 108, 108 के आसपास आ रहा है, ठीक है। ये 39 ही हुआ ना, ये हो गया आपका, ठीक है। तो अच्छा, अब ये हो गया, मतलब ये एक सेफ स्कोर है, ठीक है, ये एक सेफ स्कोर है। इससे इसको आप क्रॉस करते हैं तो ऑब्वियसली आपका रैंक अच्छा होगा, आपका रैंक अच्छा होगा, आपका सीट भी अच्छा होगा, ब्रांच भी अच्छा होगा, ठीक है। बट सेफ स्कोर मतलब अभी कीपिंग इन माइंड कि हमारे पास ज़्यादा दिन नहीं है, ठीक है। तो ये एक मतलब सेफ स्ट्रेटजी हो सकता है, ठीक है। अब आपका क्या फीडबैक है, आपका क्या वो है, वो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। बट या फिर आप मुझे व्हाट्सएप या टेलीग्राम में अगर आप मेरे ग्रुप में हैं तो वहाँ पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे हम लोग ये चीज़ें थोड़ा डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा, अब मार्च जो 2021 में जो फिजिक्स पेपर हुआ था, ठीक है, उसका अगर हम लोग एनालिसिस थोड़ा देखें, तो जो क्वेश्चंस ज़्यादातर आए थे ना हम लोग, वो कौन कौन से टॉपिक से आए थे? Current electricity, optics, modern physics, alternating current. मतलब क्लास ट्वेल्व के ये चैप्टर्स, मतलब यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन आए थे, ठीक है। इलेवन का कहाँ से आया था? KTG, rigid body, simple harmonic motion, errors and units, ठीक है। ये हो गया आपका क्लास इलेवन, क्लास इलेवन, ठीक है। अब ये देखिए करंट इलेक्ट्रिसिटी अगर आप 2020 का भी पेपर देखेंगे ना, तब यहाँ पे करंट इलेक्ट्रिसिटी के ज़्यादा क्वेश्चन थे, ठीक है। ऑप्टिक्स, मॉडर्न फिजिक्स, ये मतलब जनरल ट्रेंड भी एक है, मतलब, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि अब जो जुलाई में होगा उसमें भी यही चैप्टर्स पढ़ने हैं, ठीक है। कौन कौन से चैप्टर्स पढ़ने हैं, मतलब वो मैंने लास्ट, मतलब जैसे लास्ट नियर अबाउट एट ईयर्स का पेपर्स मैंने एनालाइज किया है, उसके बेसिस पे मैंने एक लिस्ट बनाया है कि जैसे अभी हमारे पास सेवन जुलाई से ट्वेंटी फाइव जुलाई, मतलब ट्वेंटी सेवन जुलाई का अगर हम लोग टारगेट ले रहे हैं, ठीक है। अब जो जुलाई ट्वेंटी को जो पेपर है ना, जुलाई ट्वेंटी, ठीक है, ये जुलाई ट्वेंटी को हम लोग जो उसको भी अटेम्प्ट कर रहे हैं, we are not leaving this, ठीक है। एटलीस्ट ये ये तुम मान लो कि या तो या तो ये प्रैक्टिस हो रहा है और प्रैक्टिस कर रहे हैं और मतलब प्रैक्टिस में गोली चला रहे हैं, अब टारगेट में हिट कर दिया तो ठीक है, क्लेम करेंगे देखो हमने टारगेट हिट कर लिया, और टारगेट हिट नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, जुलाई थर्टी सेवन हमारे पास है ही, जुलाई ट्वेंटी सेवन सॉरी थर्टी सेवन, मेरे मुंह से भी क्या क्या निकल रहा है यार। तो मतलब हमको ये जुलाई बीस एग्जाम देना है, ठीक है, बट एम करना है कि ट्वेंटी सेवन को हमको परफेक्ट होना है, ठीक है। अच्छा, तो अब सेवन जुलाई से ट्वेंटी फाइव जुलाई के बीच में, ट्वेंटी सेवन जुलाई को एग्जाम है, ट्वेंटी फाइव जुलाई तक ही हम लोग प्रिपरेशन डे रख रहे हैं, तो नाइनटीन डेज है हमारे पास, ठीक है। अब नाइनटीन डेज मतलब हर दिन अगर हम लोग बारह घंटे पढ़ते हैं तो नियर अबाउट टू ट्वेंटी eight hours, ठीक है, तो मतलब seventy six hours per subject, seventy six hours per subject, ठीक है। अब ये देखो, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि सेवेंटी सिक्स आवर्स पर सब्जेक्ट का मतलब ये है कि हमको हर सब्जेक्ट में सेवेंटी सिक्स आवर्स इक्वली देना है, ठीक है। अगर तुमको लगता है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में जो सब्जेक्ट स्ट्रांग है उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा दो, कम मत दो, ज़्यादा दो, थोड़ा ज़्यादा दो, ठीक है। और जो सब्जेक्ट वीक है उसको भी एकदम इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि ऑलरेडी देखो यहाँ पे हम लोग जो स्ट्रक्चर देखा है, तो यहाँ पे देखो अब अगर केमिस्ट्री स्ट्रांग है तो यहाँ अगर फिफ्टीन टू सेवनटीन क्वेश्चन अगर मैं कर रहा हूँ तो फिजिक्स और मैथ्स में मैं कम क्वेश्चन नहीं कर रहा हूँ, ट्वेल्व टू फोर्टीन क्वेश्चन करने हैं मुझे, ठीक है। तो मतलब आपको किसी भी सब्जेक्ट को इग्नोर नहीं कर सकते हैं, कितनी भी किसी भी को भी इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। तो इसी हिसाब से मैंने बनाया seventy six hours per subject, equally मैंने दिया है, बट आप थोड़ा इधर उधर कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये जो चैप्टर्स है ना उसको मैंने डिवाइड किया है तीन अलग अलग बॉम्ब है। यहाँ पे दो बॉम्ब नजर आ रहे होंगे, एक और बॉम्ब मैं दिखाने वाला हूँ अभी थोड़ी देर में। तो एक हो गया छोटा बॉम्ब। छोटा बॉम्ब मतलब क्या है, छोटे छोटे चैप्टर्स। छोटे छोटे चैप्टर्स क्या है, एक हो गया जैसे यूनिट्स एंड मेजरमेंट, और एक मॉडर्न फिजिक्स। मॉडर्न फिजिक्स मतलब क्या है, इसमें एटम्स हो गया, एटम्स हो गया, न्यूक्लियाई हो गया, ठीक है, डुअल नेचर हो गया, डुअल नेचर हो गया, ठीक है, सेमीकंडक्टर्स हो गया, सेमीकंडक्टर्स। अब देखो ये चैप्टर्स है ना एकदम छोटे छोटे चैप्टर्स है, इसमें कोई कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन नहीं आता है, कोई कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन नहीं आता, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन मतलब direct formula application, direct concept application. NCERT अगर पढ़ा है गारंटेड क्वेश्चन होगा, ठीक है। तो अब और, और एक बात देखो, ये चैप्टर अगर हम देखें, ये जो मैंने 2021 का एनालिसिस जो अभी जो पेपर मार्च में आप लोगों ने दिए थे, उसमें भी मॉडर्न फिजिक्स से काफ़ी क्वेश्चन आए थे। ये तो एकदम पॉपुलर चैप्टर्स थे, ठीक है। और ये पहले के, इससे पहले के पेपर भी देखोगे तो मॉडर्न फिजिक्स के क्वेश्चन आते ही हैं, ठीक है। तो इसलिए मॉडर्न फिजिक्स तो हमको इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। तो वो हमारा छोटा बॉम्ब हो गया, मतलब कुछ क्वेश्चन तो श्योर, मतलब ये हम कर लेंगे गारंटेड, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट इससे थोड़ा बड़ा बॉम्ब जो है करंट इलेक्ट्रिसिटी, गारंटी ले लो मेरे से, गारंटी ले लो आप करंट इलेक्ट्रिसिटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करके देखो, आप, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करके देखो, आप खुद ही बोलोगे कि करंट इलेक्ट्रिसिटी में, अब देखो अगर आप कोचिंग इंस्टीट्यूट या जहां पे भी प्रिपेयर करते हो, with due respect to all coaching institute, current electricity chapter में इतने टफ टफ सर्किट्स प्रैक्टिस करा देते हैं, ठीक है। सब नहीं, बट अब स्टडी मटेरियल्स में भी मेरे पास खुद ही हर, ऑलमोस्ट हर कोचिंग इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल है। तो यार ठीक है, प्रैक्टिस के लिए अच्छा है, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि वैसे कुछ सर्किट्स प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए, वैसे सर्किट्स प्रैक्टिस करोगे आपका ब्रेन शार्प होगा, बट एग्जाम में उतने कॉम्प्लेक्स सर्किट्स नहीं आते, ठीक है। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो, मैं झूठ बोल रहा हूँ, ठीक है, मैं यूट्यूब पे, यूट्यूब में इतने सारे लोग वीडियो बनाते हैं, मैं भी एक वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। आपको चीज़ खराब लग रहा है, बकवास है, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर दो वीडियो, मगर मेरी बात देख लो एक बार कि करंट इलेक्ट्रिसिटी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो और बताओ कि क्वेश्चन क्या डिफिकल्ट है कि ईजी है, ठीक है। ऑप्टिक्स चैप्टर बहुत बड़ा है, रे ऑप्टिक्स, रे ऑप्टिक्स क्वेश्चन देखो, सिंपल सिंपल क्वेश्चंस, कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। ऑल्टरनेटिंग करंट, ठीक है, ऑल्टरनेटिंग करंट, तो ये तीन चैप्टर्स, ऑप्टिक्स मतलब यहाँ पे दो चैप्टर हो गया, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स, ऑल्टरनेटिंग करंट, तो ये चार चैप्टर आपको नेक्स्ट Attempt में करना है, नेक्स्ट Attempt में पढ़ना है मतलब, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो एटम बॉम्ब है, ग्रेविटेशन, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, मैग्नेटिज्म। अब यार ये तीन चीजें रिलेटेड है, क्यों रिलेटेड बोल रहा हूँ, तीनों में फील्ड के बारे में पढ़ते हैं, तीनों में फोर्स के बारे में पढ़ते हैं, फिर पोटेंशियल के बारे में पढ़ते हैं, पोटेंशियल के बारे में पढ़ते हैं। अगर ग्रेविटेशन और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में देखोगे और इवन, इवन ये जो मैग्नेटिज्म है इसमें भी अगर आप देखोगे तो यार एक चीज़ कुछ कॉमन है, जैसे फील्ड वर्सेस फील्ड कैसे वेरी होता है, उसका जो ग्राफ है ग्रेविटेशन में आता है होलो स्फीयर, सॉलिड स्फीयर, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में वैसे ही charge sphere, conducting sphere, non conducting sphere, magnetism में वो cylinder, solid cylinder, hollow cylinder carrying current, ठीक है, वैसे कैसे फील्ड वेरी करता है, ठीक है, पोटेंशियल कैसे वेरी करता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत आते हैं, ठीक है। तो ये ये चैप्टर्स आपको मतलब रिलेटेड है, मतलब फील्ड का field, how field is related to force, force is related to potential, ठीक है, F is equal to minus D U by D R. अब यार ये ये चीज़ ये चीज़ दोनों में है, ग्रेविटेशन में भी है, पोटेंशियल इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी है। यहाँ से E is equal to minus D V by D R था, ये भी दोनों में है, ग्रेविटेशन में भी आता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी आता है, ठीक है। सो चीज़ें चीज़ें आपकी रिलेटेड है। अच्छा, अब यहाँ पे रिजिड बॉडी, देखिए रिजिड बॉडी एक ऐसा टॉपिक है जिसमें मतलब अगेन मतलब आप अगर कोई भी मैकेनिक्स की भयंकर बुक लेंगे, कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट का मटेरियल लेंगे, रिजिड बॉडी में भयंकर बहुत प्रैक्टिस क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। बट अगेन यहाँ पे जो क्वेश्चंस आपके बोर्ड मतलब क्या कहते हैं यहाँ पे जो जेईई मेन में जो क्वेश्चंस आते हैं वो स्पेसिफिक कुछ टाइप के हैं, ठीक है। रोलिंग मोशन से हो गया, ठीक है, रोलिंग मोशन हो गया, टॉर्क हो गया, ठीक है, रोलिंग हो गया, टॉर्क हो गया, ठीक है, angular conservation of angular momentum हो गया। तो इस इन कॉन्सेप्ट्स पे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, इन इन कॉन्सेप्ट्स पे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेस दिया, ठीक है। अच्छा, तो ये तो चैप्टर्स हमने मार्क कर लिया है, ठीक है। मैं भी बताऊंगा पढ़ना कैसे है वो भी बता रहा हूँ, क्या पढ़ना है वो भी बता रहा हूँ, ठीक है। व्हाट टू स्टडी, पढ़ना क्या है। अब ऑब्वियसली यार आपको मैं बोल रहा हूँ सेवेंटी सिक्स आवर्स, ठीक है, ये तो बहुत ज़्यादा टाइम है ही, ठीक है। अभी आपको थ्योरी पढ़ने के लिए टाइम नहीं है, थ्योरी पढ़ने का बिल्कुल टाइम नहीं है। आपको क्या करना है, मैंने जो चैप्टर्स बोले ना उसके जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं उसका एक चार्ट आपके पास अभी ऑलरेडी रेडी होना चाहिए, और वो चार्ट आप रिवाइज कीजिए, फॉर्मूला रिवाइज कीजिए, ठीक है। बट फॉर्मूला रिवाइज करते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको पता होना चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं। मतलब जैसे अगर आपने potential due to dipole one by four pi epsilon naught, ठीक है, P P by P cos theta by R square, तो यार पी पता नहीं है, आर पता नहीं है, तो हम ये फॉर्मूला का क्या यूज है, ये पोटेंशियल ड्यू टू डाइपोल का फॉर्मूला है, दैट जनरल लोकेशन। तो यार मतलब वही आपको पता होना चाहिए कि फॉर्मूला क्या है और फॉर्मूला को कहाँ कैसे यूज करना है, ठीक है। फॉर्मूला कैसे है क्या है बाहर में जाए कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। बट फॉर्मूला में जो सिंबल्स है उसको कैसे यूज करना है, ठीक है, उसका मीनिंग क्या है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। खाली हर चैप्टर का ये आप बना लीजिए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद प्रैक्टिस क्या करना है, प्रैक्टिस करना है आपको एमसीक्यूज, ठीक है, एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप करते हो तो आपको पता चलेगा जो आप एमसीक्यू प्रैक्टिस कर रहे हो वो उस लेवल का है कि नहीं है। अगर आपके पास देखिए बुक्स तो एमसीक्यू के बुक्स आपके पास हैं तो अच्छा है, नहीं है तो क्या करेंगे, नहीं है तो जो एनटीए अभ्यास ऐप है, ठीक है, एनटीए अभ्यास ऐप जो है ना, उस ऐप में क्वेश्चंस हैं, वो क्वेश्चंस भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर आपके पास बुक है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से, ठीक है। बुक मतलब अरिहंत का कोई भी, अरिहंत का बुक या एमटीजी का जो भी है, ठीक है, सेंगेज का है, ये सब जो एमसीक्यू रिलेटेड बुक्स हैं वो आप कोई भी बुक पर फॉलो कर सकते हैं। बट आप जैसे प्लीज़ मतलब मेरा रिक्वेस्ट है, जैसे आप ये दिनेश, प्रदीप, ठीक है, इन सब बुक्स में जो क्वेश्चंस है ना वो आप प्रैक्टिस ना करें। मतलब ये क्वेश्चंस जेईई मेन से थोड़ा लो लेवल के हैं। प्लस अगर जेईई मेन के क्वेश्चंस हैं भी, मैं नहीं बोलूँगा कि वहाँ से जेईई मेन में उस तरह के क्वेश्चन नहीं आते हैं, वो इतने ज़्यादा क्वेश्चंस हैं ना कि आप मतलब एग्जैक्ट जेईई मेन लेवल आप जज नहीं कर पाओ, ठीक है। अभी आपको स्पेसिफिक होना है, ठीक है, जहाँ पे मतलब कि अगर आप तीस क्वेश्चन कर रहे हो एक चैप्टर में, आप तीस क्वेश्चन कर रहे हो, तो वो तीस क्वेश्चन मतलब स्टैंडर्ड क्वेश्चन होने चाहिए, वो जेईई मेन के लेवल के क्वेश्चन होने चाहिए, ठीक है। अगर आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में हो तो कोचिंग इंस्टीट्यूट ने डेफिनेटली आपको मटेरियल्स प्रोवाइड किया होगा, तो आप किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट के मटेरियल फॉलो करें, ठीक है। एमसीक्यूज हर कोचिंग इंस्टीट्यूट का एकदम स्टैंडर्ड होता है, ठीक है, चाहे वो लोकल लेवल हो, नेशनल लेवल हो, इट डजेंट मैटर, वो एमसीक्यूज आपका स्टैंडर्ड लेवल एक होता है, एक लेवल होता ही है मतलब, ठीक है। तो आप उस मटेरियल्स को आप एकदम रिलीजियसली फॉलो कीजिए, ठीक है। एमसीक्यूज आपको प्रैक्टिस करना है, मतलब डेली डेली जो सेवेंटी, सेवेंटी सिक्स आवर्स जो मैं टाइम आपको दे रहा हूँ ना, सेवेंटी सिक्स आवर्स टाइम में से आपको मतलब near about seventy percent, seventy to eighty percent जो टाइम है वो आपको एमसीक्यू सॉल्व करने में ही लगाना है, और बाकी टाइम जो है वो आपको जो फॉर्मूला मैं बोल रहा हूँ वो करना है, ठीक है। तो इस स्ट्रेटेजी से आप प्रिपरेशन कीजिए, ठीक है। और आप अपना देखिए, आप एटलीस्ट ना मतलब दो दिन, दो या तीन दिन के गैप में आपको मतलब एक फुल टेस्ट देना है, full syllabus test, full syllabus test, और उसमें आपको एनालाइज करना है कि आपका स्कोर कितना आ रहा है, ठीक है। आपका स्कोर मतलब हंड्रेड प्लस आपको मतलब practice, at least practice session में हंड्रेड प्लस भी नहीं, मतलब एटलीस्ट वन फोर्टी के आसपास आपको एम करना है प्रैक्टिस सेशन में, ठीक है। तो और ये फुल टेस्ट जब देंगे तब आपको ये भी एनालिसिस होगा कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स में कौन सा सब्जेक्ट पहले देना है, कौन सा सब्जेक्ट बाद में देना है, ठीक है, किस हिसाब से टाइम को मैनेज करना है, ठीक है, किस तरह के क्वेश्चंस को हमको छोड़ना है। कई बार ऐसा क्वेश्चन होता है, क्वेश्चन देखने में ईजी लग रहा है बट वो क्वेश्चन में आप छुओगे तो आपका टाइम हो चला जाएगा, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन हमको छोड़ना भी ज़रूरी होता है, ठीक है, क्योंकि हमको तो सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करने हैं, हमको उतने क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं कि हम कट, कट ऑफ पार करना है, ठीक है। सो ये कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं, ठीक है, regarding your preparation for JEE main, ठीक है। So and this is specifically for students from Assam, ठीक है। अब अलग अगर आपको कट ऑफ और इंक्रीज ज़्यादा एम कर रहे हैं, अगर आप एन आई टी तिरुचिरापल्ली मतलब बाहर के जाएँ, एन आई टी वारंगल है, एन आई टी जालंधर हो गया, ठीक है, दुर्गापुर हो गया, तो इन एन आई टीज़ में अगर एम करने के लिए कौन सा स्ट्रेटेजी चाहिए वो अगर आप अगर डिस्कस करना है तो वो भी आप कमेंट कीजिएगा, उसके लिए मैं एक अलग वीडियो, डिटेल वीडियो बना दूंगा, ठीक है। My best wishes, good luck.